आज मैं मखाना की लावा में बेसन का घोल डालकर ऐसी यूनिक सी रेसिपी बनाकर तैयार करूंगी जो कि चार से पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। आप एक बार इसे बना कर के खा लेंगे तो दोबारा बना कर के खाने से आप खुद को रोक नहीं पाएंगे। तो सबसे पहले हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक कप बेसन ली हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच मैदा या तो चावल का आटा डाल देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, दो चम्मच डालना है। एक कप अगर बेसन ले रहे हैं, बेसन में हम मिला दिए हैं चावल का आटा को। अब इसमें आधी चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देंगे और साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। सभी चीज़ों को अच्छा से मिला देंगे। तो बेसन में अच्छा से मिल गए हैं सभी चीज़ें। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम एक गाढ़ा सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो एक ही बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो क्या होगी कि तो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगी या तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगे। तो गुठलियाँ ना पड़े इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम एक गाढ़ा सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। अभी बेसन का घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखना है। अच्छा से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर बेसन को मैंने अच्छा से फेंट लिया है, देख सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा ना तो मैंने गाढ़ा रखा है और ना बहुत ज़्यादा पतला रखा है। इस तरह से बेसन का घोल तैयार करना है। बेसन का घोल को हम रख देते हैं साइड में। और यहाँ पे ले रही हूँ मैं मखाने का लावा। ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। अक्सर हम मखाने का लावा का मिठाई बनाते हैं या तो नमकीन बनाते हैं, लेकिन आज मैं कुछ अलग तरह की रेसिपी आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ। बनाने का जो तरीका बहुत इजी है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मखाने का लावा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं, नापने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मखाने का लावा में अब हम डाल देंगे बेसन का घोल। जो बेसन को हमने घोल कर रखा था, चम्मच से सभी बेसन का घोल को हम निकाल कर मखाने के लावा में हम डाल देंगे। तो यहाँ पर मखाने का लावा में बेसन को मैंने डाल दिया है। अब इसे हम मिला लेंगे ताकि मखाने का लावा में जो बेसन है ना कोटिंग हो जाए। अभी इसमें हम बाकी चीज़ें और डालेंगे। तो पहले इसको हम मिला लेते हैं बेसन को। तो देख सकते हैं मखाने के लावा में अच्छा से कोटिंग हो गया है बेसन। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और साथ में डाल देंगे हम आधी चौथाई चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे। आप चाहे तो जीरा का पाउडर भी ले सकते हैं या इस तरह से साबुत डाल सकते हैं।
धनिया की पत्ती को हम अच्छा से मिला लेंगे। अब इसमें हम तीखा के लिए डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर कुटा हुआ। आप चाहे तो हरी मिर्च को काट कर बारीक डाल सकते हैं। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। थोड़ा सा मैं तीखा बना रही हूँ इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाला है लाल मिर्च का पाउडर। अच्छा से सभी चीज़ों को मिला लेंगे। आप देख पा रहे हैं कि बेसन है पूरी तरह से मखाने के लावा के ऊपर अच्छा से कोटिंग हो गया है। इस तरह से अच्छा से पहले मिला लेना है। चलिए चलते हैं गैस की तरफ, बनाने के लिए रेडी है। यहाँ पर मैं पैन में तेल रख दी थी गरम होने के लिए। तेल अच्छा से गरम हो गई है, थोड़ा सा हम डाल देंगे तेल में। तो देख सकते हैं ऊपर तैर कर आ गई है। अब हम क्या करेंगे, चम्मच से उठाएंगे और थोड़ा थोड़ा करके हम तेल में डालते जाएंगे। गैस का फ्लेम बहुत ज़्यादा हाई नहीं करना है, ना बहुत ज़्यादा मीडियम रखना है, बीच में ही रखना है और एक एक करके डालते जाना है। आप चाहे तो हाथों की मदद से या चम्मच की मदद से भी डाल सकते हैं, या तो आप चाहे एक एक मखाने के लावा को आप अलग अलग करके भी डाल सकते हैं। लेकिन मुझे इस तरह से बहुत अच्छा लगता है बनाने में भी और खाने में भी। बहुत ज़्यादा टेस्टी नाश्ता है फ्रेंड मखाने का लावा का। एक बार आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा, आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। जैसे नीचे सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ जाए, दो से तीन मिनट के बाद में हम ऊपर के साइड भी पलट देंगे और उलटते पलटते इसे हम कुरकुरा कर लेंगे। एकदम चलाते रहना है और इसे उलटते पलटते एकदम कुरकुरा कर लेना है। तो यहाँ पर जैसे जैसे आप उलटते जाएंगे ना, ये धीरे धीरे कुरकुरा होते चली जाएगी। टाइम बिल्कुल भी नहीं लगते हैं, बहुत जल्द ये बनकर तैयार होते हैं। देखिए हल्का सा सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ गया। अब इसमें हम थोड़ा सा हरी मिर्च को चीरा लगाकर मैं डाल दी हूँ। इस भजिया के साथ में हरी मिर्च फ्राई खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपको पसंद है तो आप हरी मिर्च को भी इसी के साथ में फ्राई कर लीजिएगा। बस तीन से चार मिनट के बाद में देख सकते हैं एकदम कुरकुरा हो गए हैं। जब ये कुरकुरा हो जाए उसके बाद में इसे हम तेल में से छान करके निकाल लेंगे। तो यहाँ पर ये जो मखाने का लावा का भजिया मैं बनाई फ्रेंड, यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। मेरे घर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। हफ्ते में दो से तीन बार मैं बनाती हूँ। इसी तरह से सभी भजिया को बना लेना है और गैस को बंद कर देना है। चलिए लगा लेते हैं प्लेट।
तो यहाँ पर मखाने की लावा की भजिया और हरी मिर्च की फ्राइड और साथ में टमाटो केचप तैयार है। चाय के साथ में खाइए या छोटी मोटी भूख लग जाए और झटपट से कुछ टेस्टी और चटपटा और एकदम कुरकुरा खाने का मन करे तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। एकदम कुरकुरा बनते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जिसको भी आप खिलाएंगे आपसे ज़रूर से पूछेगा कि ये किस चीज़ का भजिया बनी हुई है। कोई नहीं बता पाएगा कि मखाने की लावा की भजिया है। इस भजिया को आप चाहे टमाटो केचप के साथ में या चाय के साथ में या आप धनिया की चटनी के साथ में खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और बनाने का जो तरीका है एकदम आसान है, कम समय में कम सामानों में ये झटपट से बन जाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की हमारी रेसिपी आप लोग को बेहद ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो आप लोग हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिएगा। और हमारे चैनल पे जो फ्रेंड नए नए आए हुए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिएगा। कल एक दूसरी नई रेसिपी लेकर के आऊँगी। धन्यवाद।